नमस्ते दोस्तों, मैं ankur arya आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल सत्य सनातन में। तो मित्रों, पिछली बार हमारा विषय चल रहा था कि भगवान श्री कृष्ण खुद कहते हैं कि धर्म पर प्रश्न करना चाहिए और जब तक आपको विवेकपूर्ण जवाब नहीं मिल जाता तब तक आपको प्रश्न में प्रश्न करना चाहिए। तो ये उन्होंने कहाँ कहा है, तो हमने उदाहरण दिया था श्री गीता जी को, और हमने उदाहरण दिया था छह दर्शनों का, और हमने उदाहरण दिया था वेदों का। और उसमें सबसे बड़े जो पिपासु थे, जो ज्ञान पिपासु थे, जो धर्म को जानना चाहते थे, उसका उदाहरण के रूप में आए थे श्री अर्जुन जी। तो अठारह अध्याय में लगातार यही बात चलती रही कि धर्म क्या है, किस प्रकार के हमके कर्म करने चाहिए, और सांख्य की पूरी विचारधारा उसमें हमने बताई। तो अंतिम बात हमारी ये चल रही थी कि श्री गीता जी को अपने घरों से निकालिए, क्योंकि आप सभी के घरों में है, उसको अध्ययन कीजिए, उसको मात्र एक पूज्य वस्तु बनाकर अपने घर में नहीं रखना है। तो एक प्रश्न मेरे पास में आया था कि क्या हमको जो हम श्राद्ध मनाते हैं, जो हम भोजन बनाते हैं, उसको थाली में निकालते हैं, कौवों को उसको खिलाते हैं और अग्नि पर हम उसको डालते हैं, तो क्या यह हमारे पूर्वजों को वास्तव में प्राप्त होता है या नहीं होता है? तो हम आज गीता जी के प्रथम अध्याय से ही शुरू करते हैं और इस प्रश्न को भी हल करने का थोड़ा सा प्रयास करते हैं। तो पहली बात मैं आपको बता दूं कि अग्नि पर जो हम भोजन डालते हैं और ये जो सोलह दिन का जो कार्यक्रम होता है श्राद्ध का, तो यह हमारे यहाँ बलि वैश्व यज्ञ जो बताया गया है, बलि वैश्व यज्ञ के माध्यम से हम प्रतिदिन यह कार्य करते हैं। हमारा जो भोजन होता है हम उसका थोड़ा सा अंश लेकर डालते हैं, तो वह हमारे पूर्वजों को प्राप्त होता है ऐसा नहीं है। तो पूर्वज किस स्थिति में होंगे? तो जैसा कि क्योंकि हम सभी सनातनी हिंदू भाई हैं, तो हम क्या करते हैं कि हम दाह संस्कार करते हैं। तो दाह संस्कार करने के बाद में शरीर जो है वो पंच तत्वों में विलीन हो जाता है और आत्मा आत्मा तो जब शरीर से निकल जाता है तभी शरीर एकदम जो बोलते हैं ना डेड बॉडी हो गया है, तो आत्मा तो अपना निकल गया। अब हम यहाँ पर पहुँचते हैं, अगर हम इन चीज़ों को फैक्ट के आधार पर नापेंगे तो जैसा कि हम हर बार बात करते हैं कि हम सत्य सनातन धर्मी हैं, और सनातन वो होता है जो सदा सर्वदा एक सा रहता है, सार्वकालिक है, सार्वदेशीय है, और जो फैक्ट्स के ऊपर बात करता है, जो वैज्ञानिक तथ्य जिनके ऊपर है, साइंटिफिकली जो एकदम एग्जैक्ट है। तो अगर हम ये बात करते हैं कि अगर हम तेरहवीं जो मनाते हैं मरने के तेरहवें के दिन के बाद, तो शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना गया है कि तेरहवें दिन हमारे जो जिन्होंने शरीर छोड़ा है, तेरहवें दिन वो नए शरीर को प्राप्त हो जाते हैं। नए शरीर को प्राप्त होते हैं। इस प्रकार के उदाहरण हमको गीता जी में भी मिलते हैं। जैसे कि गीता जी में कहा गया, जब अर्जुन अपना गांडीव धनुष छोड़ देते हैं और वो कहते हैं कि मैं आगे युद्ध नहीं कर पाऊंगा, तो उस टाइम भगवान श्री कृष्ण समझाते हुए उसको कहते हैं, जब उन्होंने कहा कि न त्वेवाहं जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। अर्थात न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था अथवा ये सब लोग नहीं थे, और ना ऐसा ही है कि इससे आगे भी हम लोग नहीं रहेंगे। उनके कहने का अर्थ क्या है कि यानी कि जो हम हैं, अविनाशी जो आत्मा है, शरीर का आना जाना लगा रहेगा। हम सब लोग जानते हैं कि आ, कितने बोलते हैं हम, चौरासी लाख योनियाँ। तो चौरासी लाख योनियाँ हम बोलते हैं कि हमारा शरीर परिवर्तित होता चला जाता है। यदि हमारे कार्य किसी जानवर से भी बदतर होंगे, यदि हमारे कार्य बहुत ही ज़्यादा पाप कर्म से डूबे हुए होंगे, तो ईश्वर की ऐसी न्याय व्यवस्था है कि हमको उसी प्रकार के अलग-अलग भोग अवस्थाओं में पहुंचना पड़ेगा। और मनुष्य जो जन्म है, कहते हैं कि बहुत अच्छे कर्मों के करने के बाद हमको प्राप्त होते हैं। सांख्य कारिका में भी हमारे कर्मों के परिपाक की बात की गई है कि जैसे हमारे कर्म होते हैं उनके परिपाक के अनुसार ही हमको जन्म प्राप्त होता है। तो तेरहवीं हम मना रहे हैं ताकि क्योंकि उस दिन हमारी ये खुशी होती है, माना जाता है कि हमारा जो पूर्वज था उसने कहीं पर जन्म प्राप्त कर लिया है। जब वो जन्म प्राप्त कर लिया अर्थात शरीर को धारण कर लिया है, और वो हमारे लिए खुशी का एक मौका बन जाता है। हम अपने सभी यारों रिश्तेदारों को बुलाते हैं, उनको भोजन तलक कराते हैं। हालांकि एक अलग विषय है और उस पर हम आगे बात करेंगे। तो जब हम ये सब काम करते हैं तो फिर श्राद्ध मनाने का विषय कहाँ आ गया? जब हमारे पूर्वज ने कहीं जन्म प्राप्त कर लिया, जन्म प्राप्त कर लिया है अर्थात शरीर प्राप्त कर लिया है। हम यहाँ तक कहते हैं कि अगर उसका कार्ड लिखवाएंगे तो उसमें लिखवाएंगे कि स्वर्गवासी, अगर वो स्वर्ग को चले गए तो उसके बाद उनका शरीर को प्राप्त करना कैसे बनता है? चलो मान लिया वो बारह दिन स्वर्ग में रह के आए, तेरहवें दिन उन्होंने जन्म प्राप्त कर लिया, शरीर प्राप्त कर लिया। और हम ये भी मानते हैं कि किसी अच्छे घर में ही जन्म प्राप्त किया होगा। हम कभी ये नहीं कहते कि वो अलाना फलाना कुछ भी जो भोग अवस्थाएं हैं उनमें गए होंगे, हम कभी नहीं कहते। जब उन्होंने शरीर प्राप्त कर लिया तो अब हम ये कैसे सोच लेते हैं कि वो तो थोड़े से दाल चावल खीर हलवा के लिए उनकी जो आत्मा है वो आसमान में कहीं घूमती फिर रही है, भटकती फिर रही है। तो ये क्या है कि ये हमारे विचारों का विरोधाभास है। हम यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के विरोधी बातें कर रहे हैं, दो विरोधी बातें हो रही हैं, और इसी को कहते हैं दोगलापन। अगर हिंदी में हम बोलें तो इसको बोलते हैं दोगलापन। आगे भगवान श्री कृष्ण इसी विषय में समझाते हुए कहते हैं, कि देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति। कहते हैं कि जैसे ये जो जीवात्मा है, जीवात्मा अर्थात हम, ये जो शरीर के साथ में जीव और आत्मा, इस शरीर और आत्मा का जो मिलन, जो हमारा शरीर यदि यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जिस प्रकार से हम पहले शिशु होते हैं, फिर हम बड़े होते हैं, कुमार अवस्था में जाते हैं, फिर युवावस्था में जाते हैं, फिर हम जाते हैं वृद्धावस्था में। जिस प्रकार अलग अलग हम अवस्थाओं को प्राप्त होते हैं, उसी प्रकार से हम अलग अलग जन्म को, अलग अलग शरीर को भी प्राप्त होते हैं। इसी विषय में देखिए ये कितना प्रैक्टिकली उन्होंने अर्जुन के बिल्कुल समीप से एग्जाम्पल पकड़ के दिया है। इसी प्रकार से सत्य सनातन का भी ये प्रयास रहता है कि हम कंटिन्यू आपको ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स दें जो आपके बिल्कुल नज़दीक के हों, ताकि आपको बहुत बड़ा शास्त्र, बहुत बड़े मंत्र, बहुत बड़े बड़े श्लोक आपको याद ना करने पड़े, आप अपने लॉजिक के अनुसार ही उसको बता सकें। जिस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन जी को समझाते हुए उनके बहुत नज़दीक से एक और एग्जाम्पल उनको दे रहे हैं, तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्याति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णान्यानि संयाति नवानि देहि। अर्थात जिस प्रकार से हम पुराने कपड़ों को त्याग कर नए कपड़े धारण करते हैं, उसी प्रकार से यह आत्मा पुराने शरीर को छोड़ करके नए शरीर को धारण कर लेती है। तो क्या हम पुराने कपड़ों को फेंक कर जब नए कपड़े धारण करते हैं तो क्या हम दुखी होते हैं? कभी नहीं होते, हम तो बहुत खुश होते हैं। लेकिन ये कितनी बड़ी विडंबना है कि हम पुराने शरीर को त्यागते हुए, मैंने देखा है कि अस्सी नब्बे साल के बुजुर्ग व्यक्ति वो कहते हैं हाय मेरे को बचा लो, हाय मैं मरना नहीं चाहता हूँ। वो मरते हुए इतना रोते हैं। ये मैंने देखा है कि अगर उनको किसी प्रकार से वो बोल नहीं पा रहे हैं तो उनकी आंखों से आंसू टप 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 चलते रहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो मरना ही नहीं चाहते, हमेशा हमेशा के लिए अजर अमर होना चाहते हैं। तो भाई मेरे, ये पुराना शरीर त्याग कर एकदम नया नवेला शरीर आना है, बचपन के साथ आना है, उस बचपन की मौज मस्ती के साथ आना है, तो रोना जी जाना कैसा, ये भी एक विषय है। तो गीता हमको जीना ही नहीं, गीता जी हमको बहुत ही अच्छे तरीके से और प्रैक्टिकली मरना भी सिखाती है। और जीना तो आना ही चाहिए, लेकिन मरना भी आना चाहिए, मरना भी एक सब्जेक्ट है। तो आगे भगवान श्री कृष्ण इसी विषय में समझाते हुए कहते हैं, नैनम छिदन्ति शस्त्राणि। ये बहुत ही फेमस श्लोक है। जैसे कि यदा यदा ही धर्मस्य सबको याद है, वैसे ही नैनम छिदन्ति शस्त्राणि भी अधिकतर लोगों को याद रहता है। याद रहता है, प्रैक्टिकली जीवन में नहीं उतारते हम। तो कहते हैं नैनम छिदन्ति शस्त्राणि नैनम दह्यति पावकः न चयनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। अर्थात ये जो आत्मा है, जो हम हैं, ये शरीर हमारा अनित्य है, ये हमारा वाहन है, हम इसके वाहक हैं, हम आत्मा इसके वाहक हैं। तो कहते हैं कि जो मैं हूँ अर्थात ये आत्मा जो है, यह तो किसी शस्त्र द्वारा काटी नहीं जा सकती, इसको अग्नि जला नहीं सकती, वायु सुखा नहीं सकती, जल इसको भिगो नहीं सकता। तो जब ये सब चीज़ मिलकर भी इसको किसी प्रकार से छू नहीं सकती, तो जो भोजन हमने अग्नि में डाला है तो वो हमको कैसे प्राप्त हो सकता है? तो मेरे मित्रों, सनातन धर्मियों, मेरे कहने का अर्थ सिर्फ इतना ही है कि जो हम करते हैं उसको हम पढ़ते नहीं हैं, और जो हम पढ़ते हैं उसको हम करते नहीं हैं। मैंने पिछले वीडियो में भी यही कहा था कि पढ़ें हम चाहे भले थोड़ा ही, लेकिन उसको गढ़ें। शायद आपको याद हो, गढ़ना इसी को बोलते हैं कि जो हमने किया है, जो हमने पढ़ा है, उसमें कहीं भी मिसमैच नहीं होना चाहिए, वो एकदम मैच हो। शिक्षा एक चीज़ है और दीक्षा अलग चीज़ है। शिक्षा हमने प्राप्त कर ली लेकिन उसमें दीक्षित नहीं हुए या उसको व्यवहार में नहीं उतारा, तो उसका क्या फ़ायदा। आज बड़े बड़े गीताकार बैठे हैं, लेकिन वो आपको बताएंगे कि जाओ श्राद्ध कर लो, तो वो आपको ये नहीं बताएंगे गीता जी में तो साफ तौर पर मना किया गया है। और ये आगे विषय आता है तो आगे उसको भी देखते हैं हम। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जातस्य ही ध्रुवो मृत्युर्ध्रुवम जन्म मृत्यस्य च तस्मात् अपरिहार्ये अर्थे न त्वं शोचितुम अर्हसि। कहने का अर्थ यह है कि क्योंकि इस मान्यता के अनुसार, किस मान्यता के अनुसार, अर्थात जो जन्मता है वो मरता है और जो मरता है वो पुनः से जन्म लेता ही लेता है, ये तो बात एक अटल सत्य है, यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो कहते हैं कि क्योंकि इस मान्यता के अनुसार जन्मे हुए की मृत्यु निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है, इससे भी तू किसी भी प्रकार से शोक मत कर, शोक करने के योग्य ही नहीं है ये बात। और हम किसी के जाने के बाद दहाड़े मार मार के रोते हैं, जैसे कि बहुत बड़ा पाप हो गया हो, जैसे कि वो तो यहाँ पर अजर अमर होने के लिए ही आए हों। तो मेरे मित्रों, आना है जाना है, आना है जाना है, ये लगा रहेगा। पुराने कपड़ों को फेंकना है, नए कपड़ों को धारण करना है, ये एक सिस्टम है। लेकिन जिस प्रकार से अब हम दूसरों को कह देते हैं कि मम्मी के अंदर सोना जेवरात दबाते हैं कि ताकि वो मरने के बाद अगर उसको किसी प्रकार की आवश्यकता होगी तो वो यूज़ कर लेगा, लेकिन वो कहाँ से यूज़ करेगा?
तो वो अगर करते हैं तो अंधविश्वास है, और अगर हम करते हैं तो वो हमारी मान्यता है, हमारी परंपरा है। तो मेरे मित्रों, आपको इस विषय पर दोबारा से सोचना चाहिए। इस विषय में आपके सभी के विचार आमंत्रित हैं। इसमें हम कुछ और सुधार कर सकते हैं तो वो भी, और कुछ और जोड़ सकते हैं तो वो भी, सभी के विचार आमंत्रित हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अभी सब मेरे साथ मिलकर बोलेंगे सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। नमस्ते।